गेहूं की कीमतों में बनी तेजी। दरअसल वैश्विक आर्थिक मंदी की आशंका के चलते मक्का की कीमतों पर भारी दबाव दिखाई दिया, तो वहीं पिछले सेशन की कमजोरी को पीछे छोड़ते हुए गेहूं में मजबूती देखने को मिली। दरअसल रूस और यूक्रेन के बीच टकराव बढ़ने से सप्लाई से जुड़ी चिंताएं बढ़ गई हैं, जिससे गेहूं की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है। उधर यू एस फेडरल रिजर्व और बैंक ऑफ इंग्लैंड और यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने पिछले हफ्ते इन्वेस्टर्स की मंदी से जुड़ी चिंताओं को फिर से बढ़ा दिया है। डिमांड बाधित होने की आशंका में कुछ agriculture कमोडिटीज की कीमतों पर भले ही दबाव आया हो, लेकिन गेहूं जीरो दशमलव छह फीसदी मजबूत होकर सात दशमलव पाँच सात डॉलर प्रति बुशेल पर जा पहुंचा। दरअसल रूस यूक्रेन युद्ध की और की वजह से गेहूं के बाजार के लिए एक बड़ी चिंता बन गई है, जिससे सप्लाई बाधित होने की उम्मीद की जा रही है। वहीं शुक्रवार की सुबह रूस ने यूक्रेन पर लगभग सत्तर मिसाइल छोड़ी, जिसे युद्ध की शुरुआत से अभी तक यूक्रेन पर सबसे बड़े हमलों में से एक बताया जा रहा है। यूक्रेन के अधिकारियों ने कहा है कि इस हमले के दौरान देश में इमरजेंसी बिजली बंद करनी पड़ी। उधर एनालिस्ट का कहना है कि यूरोप के कई हिस्सों में सामान्य से ज्यादा ठंड से शीतकालीन फसलों को ज्यादा नुकसान होने की फिलहाल आशंका नहीं है और फ्रांस में भी हल्की सर्दी से फसलों को फायदा हो सकता है। ऐसे में जिस तरीके से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध छिड़ता जा रहा है, ऐसे में बाजार जानकार उम्मीद कर कर चल रहे हैं कि गेहूं की कीमतों में फिलहाल तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, Market Times T V.